नमस्कार, मैं इस्लामुद्दीन खान, आप देख रहे हैं prahar times. पिछले कई महीनों से मरम्मत कार्य के लिए बंद mumbra बाईपास का काम पूरा होने पर इस बाईपास को आज आम जनता के लिए खोल दिया गया है। आठ सितंबर को kalwa mumbra के विधायक जितेंद्र आव्हाड ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया कि दस सितंबर को सुबह नौ बजे इस बाईपास का उद्घाटन चंद्रकांत पाटिल के हाथों से होगा। मगर रात बारह बजे के दरमियान विधायक जितेंद्र आव्हाड ने अपने कार्यकर्ताओं के साथ जाकर खुद mumbra बाईपास का उद्घाटन किया।
साहेब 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 इकडे साहेब समोर साहेब समोर साहेब समोर
साहेब समोर जरा समोर एक मिनिट. कानूबाई
आप लोग
ए पीछे आ जा, ए भाई कौन है?
ए पीछे रे भाई, पीछे आना।
सर, ये बाईपास का उद्घाटन कल होने वाला था सुबह में, तो आज इतनी रात को ही क्यों हुआ?
ऐसा है कि कल भारत बंद है, अभी से भारत बंद शुरू हो गया है, तो इसलिए जो अधिकृत मंत्री आने वाले थे, जिन्होंने इसके लिए योगदान दिया, पैसे दिए, हमारी मांग के ऊपर दिए, हमारे शमीम भाई हो, राष्ट्रवादी के शानू पठान हो, अशरीन राउत हो, सिराज डोंगरे हो, राजन केनी साहब हो, सब मिलके जो आंदोलन लगातार हुआ इस बाईपास के ऊपर, उसके बाद राष्ट्रवादी कांग्रेस के मांग पे कुछ करोड़ रुपए का निधि आया और ये बाईपास का काम पूरा हुआ।
हाँ।
कल सुबह नौ बजे उद्घाटन करने वाले थे, लेकिन उन्होंने कहा कि बंद होने के कारण मैं नहीं आ सकता हूँ। तो दस बजे के दस तारीख के बारह बजे दस बज जाते हैं, हमने बारह बजे रात को आके इसका उद्घाटन कर दिया और जनता के लिए ट्रैफिक खोल दिया।
जितेंद्र आव्हाड ने बताया कि इस बाईपास का उद्घाटन रात में इसलिए किया गया क्योंकि भारत बंद का आह्वान किया गया है, जिसकी वजह से यह फैसला लिया गया कि रात में ही mumbra बाईपास का उद्घाटन किया जाएगा। विधायक आव्हाड ने इस बाईपास का उद्घाटन नारियल फोड़कर किया, जिसके बाद विधायक आव्हाड खुद ट्रक पर सवार होकर बाईपास की यात्रा की। इस मौके पर शमीम खान, नगर सेवक शानू पठान और तमाम कार्यकर्ता मौजूद थे। तो देश और दुनिया की तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए prahar times.